अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं गिना गई हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ namkeen chicken karahi. तो चलिए देखते हैं कैसे बनती है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे तभी जाकर आपकी रेसिपी बिल्कुल ही परफेक्ट बनकर रेडी होगी। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले एक पॉट ले लिया है जिसमें हाफ कप ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करने के बाद ऑयल को अच्छी तरीके से हम गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो जाएगा तो फ़ौरन हम इसमें Chicken ऐड करेंगे। Chicken को अच्छी तरीके से हाई फ्लेम पर जो है वो फ्राई होने देंगे। अगर हम इसको हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करेंगे तो ये अपना पानी छोड़ देगी, इसलिए हमें हाई फ्लेम में इसको जो है वो अच्छे से फ्राई कर लेना है, इसका कलर चेंज कर लेना है। ये मैंने यहाँ पर वन के जी Chicken की रेसिपी बनाई है। आप जितनी आपकी Chicken हो उसके हिसाब से रेसिपी के मसाले वगैरह कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर इसको Chicken को अच्छी तरीके से हम फ्राई होने देंगे हाई फ्लेम पर, ताकि इसका पानी रिलीज़ ना हो और ये उससे पहले ही जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। यहाँ देखिए ये हमारी Chicken जो है वो बिल्कुल ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है, कलर भी अच्छे से जो है वो चेंज हो चुका है। बस अब हम इसको थोड़ी देर तक और पकाएंगे ताकि ये हाफ जो है वो टेंडर हो जाए। ये देखिए इस तरीके से हाई फ्लेम पर ही। और अब इस पॉइंट पर हम इसमें जो है वो जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून भर कर इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करना है, क्योंकि पहले ही हम इस रेसिपी में कम स्पाइसेस यूज़ करेंगे। तो इस रेसिपी को फ्लेवरफुल करने के लिए हमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट जो है वो ज़्यादा ऐड करना है। और इसको खूब अच्छी तरीके से दो मिनट तक भून लेंगे ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। देखिए हाई फ्लेम पर ही हम इसको अच्छे से भून लेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। और बस अब इस पॉइंट पर मेरे पास छः अदद टमाटर हैं जिनको मैंने बीच में से कट कर लिया है। आप अगर ज़्यादा ग्रेवी करना चाहें तो ज़्यादा टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से छः टमाटर बीच में से कट करके मैं इस तरीके से रख दूंगी। इससे क्या होगा, टमाटरों को डायरेक्ट स्टीम मिलेगी तो वो अच्छे से फ़ौरन से जल्दी से गल जाएंगे। इसको आप कवर कर देंगे। और यहाँ देखिए हमारा टमाटर जो है वो अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसको पील कर लेंगे एक क्लिपर की मदद से। इस तरीके से जो है वो इसके छिलके हटा लेंगे।
इसी तरीके से जो है वो सारे टमाटर को हम पील कर लेंगे। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, बिल्कुल ही क्विक, कम मसालों के साथ बिल्कुल ही मज़ेदार सी मिनटों में बनकर ये रेडी हो जाती है। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने सारे टमाटर को जो है वो इस तरीके से पील कर लिया है। ये देखिए इस तरह। अब जो है बस ये टमाटर को हम भून लेंगे Chicken के साथ। ये सारे जो है वो छिलके निकालने के बाद अब टमाटर हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखें इस तरीके से। इस पॉइंट पर हम जो है वो फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम करेंगे और टमाटर को अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखें इस तरीके से। तकरीबन तीन से चार मिनट तक लगातार अच्छी तरीके से हम टमाटरों को भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। और यहाँ आप देख सकते हैं हमारे टमाटर जो है वो ऑलमोस्ट अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। दो मिनट तक और अच्छी तरीके से हम इनको भून लेंगे और फिर हम इसमें हरी मिर्चें ऐड करेंगे। तकरीबन छः से सात हरी मिर्चें हैं, बीच से कट कर लिए हमने। थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे, साथ ही साथ नमक ऐड करेंगे हस्ब ज़रूरत। नमक ऐड करने के बाद इसमें ब्लैक पेपर ऐड करेंगे one teaspoon. One teaspoon chicken powder add कर देंगे। ये ज़रूर ऐड कीजिएगा, ये रेसिपी के टेस्ट को बहुत ही इन्हेंस कर देगा। अब हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे मसालों के साथ। ये देखें इस तरह। तकरीबन दो मिनट तक अच्छे से हम मसालों के साथ इसको भून लेंगे। और अब थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको कवर कर देंगे जब तक कि हमारी सारी चीज़ें जो है वह अच्छे से गल जाएँ। और यहाँ देखें बस हमारे जो है वो Chicken भी अच्छी तरीके से गल चुका है। अब इसको एक बार अच्छी तरीके से भून लेंगे। ये देखिए इस तरह बिल्कुल ही अच्छे से हमें जो है वो इसको भून लेना है। और अब हम इसमें एक कप भरकर दही ऐड कर देंगे। दही ऐड करने के बाद हम इसमें गरम मसाला भी ऐड करेंगे। दही जो है वो अच्छे से विस्क करके ऐड करनी है। गरम मसाला इसमें हम वन टीस्पून ऐड करेंगे और बस इसको जो है वो अच्छी तरीके से भून लेंगे।
जल्दी जल्दी से हमें जो है वो इसको भून लेना है ताकि हमारा दही जो है वो फट ना जाए। ये देखिए इस तरीके से। और बस अब इसको कवर कर देंगे। एक दफ़ा अच्छी तरीके से भून कर इसको हमें दस मिनट तक कवर कर देना है। और यहाँ देखिए दस मिनट हो चुके हैं। और यहाँ हमारा लजीज सा जो है वो namkeen chicken karahi बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। तो देखा कितनी ईजी है, कितनी झटपट तरीके से हमारी रेसिपी रेडी हो गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये मेरी चिकन namkeen karahi की रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी झटपट सी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल द स्पाइस सिस्टर को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।